अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my YouTube channel Arsin world. Friends, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार एक recipe. आज मैं बनाने जा रही हूँ मटन के साथ कैप्सिकम, आलू और प्याज की करी। तो पहले मैंने कैप्सिकम, आलू और प्याज को स्क्वायर साइज़ में काट लिया हूँ। मैंने लिया हूँ दो कैप्सिकम, एक आलू और दो बड़े बड़े प्याज को ऐसे ही स्क्वायर साइज़ में काट लिया हूँ। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। साथ ही मैंने ले लिया और दो मीडियम साइज़ की प्याज और इसे भी ऐसे ही स्लाइस कर लिया हूँ और एक बड़ा सा टमाटो भी ले लिया। धनिया पत्ता को भी ऐसे ही बारीक करके काट लिया हूँ। और हमको चाहिए मटन। हमारी मटन हाफ फ्राई है, आप रॉ मटन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए recipe की तरफ आगे बढ़ते हैं। Friends, एक कढ़ाई पर मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया हूँ और अब हम इस पर खड़े गरम मसाला, प्याज और लहसुन की कलियाँ को शामिल कर देंगे। प्याज और लहसुन को थोड़ी देर के लिए फ्राई करना होगा ताकि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम यहाँ पर टमाटो को ऐड कर देंगे। टमाटो को भी थोड़ी देर के लिए फ्राई करना होगा ताकि इसकी कच्चापन चली जाए। अभी हमारी प्याज, लहसुन और टमाटो फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे एक मिक्सी पर साइड कर रही हूँ। जब तक यह ठंडा होता है तब तक हम दूसरी साइड पर कैप्सिकम, आलू और प्याज को फ्राई कर लेते हैं। कैप्सिकम, आलू और प्याज पर टेस्ट आने के लिए हमने यहाँ पर थोड़ा सा नमक भी ऐड कर दिया। कैप्सिकम को हम ज़्यादा नहीं, बस थोड़ी देर के लिए हम इसे फ्राई कर लेंगे। थोड़ी देर फ्राई होने के बाद यानी गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसे एक प्लेट पर साइड कर लेंगे। सेम उसी तरह हम मटन को भी फ्राई कर लेते हैं। दोस्तों, अभी हमारी मटन फ्राई हो चुकी है और दूसरी साइड पर हमने जो फ्राई करके रखा था टमाटो और प्याज, उसका भी एक फाइन पेस्ट बना लेते हैं। Friends, अभी मैंने उसी कढ़ाई पर और थोड़ा तेल ऐड कर दिया हूँ और हमारी जो प्यूरी बना के रखा था उसे भी ऐड कर दिया हूँ। और इस प्यूरी को अच्छे से बुनाई करना होगा जब तक इसके कलर चेंज नहीं होता। दोस्तों, टमाटो की प्यूरी को अच्छे से भूनते रहना होगा। जब इसके ऊपर तेल दिखाई देगा तब आप यहाँ पर सारी मसाला को ऐड कर देना। मैंने यहाँ पर एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर को ऐड कर दिया। मसालों को थोड़ी देर फ्राई करने के बाद हम यहाँ पर गर्म पानी ऐड कर दिया। फिर इसे अच्छे से मिक्स करके हम यहाँ पर मटन को भी ऐड कर दिया ताकि यह नरम हो जाए। दोस्तों, अभी हम लोग इन मटन को अच्छे से कुक करेंगे ताकि यह नरम हो जाए और मसालों की फ्लेवर्स आए। जब आपके मटन कुक हो जाएगा तब आप यहाँ पर फ्राई किया हुआ कैप्सिकम, आलू और प्याज को ऐड कर देना। मसालों के साथ इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर गर्म पानी ऐड कर रही हूँ। अपने ग्रेवी के हिसाब से आप ऐड कर देना। दोस्तों, मैंने यहाँ पर टेस्ट करके देखा था कि नमक थोड़ा कम हुआ तो और थोड़ा ऐड कर दिया। आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिफ्टीन मिनट्स बाद यहाँ पर हमारी मज़ेदार शिमला मिर्च मटन की करी तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, लास्ट में हमने यहाँ पर धनिया पत्ता और मीट मसाला ऐड किया था। दोस्तों, आप इस स्वादिष्ट सब्जी को रोटी, नान यानी पराठा के साथ भी रोटी नान यानी पराठा के साथ भी खा सकते हैं। दोस्तों, मेरी आज की यह recipe अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर कर देना। और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।